हेलो फ्रेंद्स दोस्तों आपने कई बार सुना होगा कई लोगों को यह कहते हुए कि ने दातों में पारिया की प्रॉब्लम है देखें जानते हैँ कि पारिया असर में होता क्या है कई लोगों ब looking है कमारे दातो पर जो पीला पन जमा होता है उसे ही पायरिया कहते हैं जब कि ऐसा बिलकुल भी नहीं है बलकि हमारे दातों पर जो पीला पन जमा होता है वो हमारे दातों को सही तरीके से साफ ना करने की वज़े से होता है और जब हमारे मसूडे काफी ज्यादा कूल जाते हैं लेकिन जब वो संक्रमन और हमारे दातों का फीलापन मिल जाता है तो आपस में मिलकर पायरिया का रूप ले लिता है और पायरिया हमारे दातों को और हमारे मसूडों को काफी ज्यादा जामेज कर देता है जिसकी वज़से हम जो भी खाते हैं वो हमें सही से चबाने में नहीं आता है और उसकी वज़से हमारे दातों से काफी ज्यादा ब्लीडिंग भी होती है इसलिए दोस्तों अगर आप पायरिया से बचना चाहते हैं तो आपको शुरुवाती दौर पर बहुत फोकस करने की जरूरत है और शुरुवाती दौर होता है हमारे दातों की सफाई करना अगर आप सही तरीके से अपने दातों की सफाई नहीं करते हैं तो उसी की वज़े से हमारे दातों में संक्रमन होता है, दातों पर पीला पंजमा होता है और यही चीज बढ़ते बढ़ते पायर्या का रूप ले लेती है। इसलिए इस चीज से बचने की कुशिश करिए और अपने आपको स्वस्थ पराईए। मेरी ब्यूटी और हलसे रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए।